हलो फ्रेंड्स मैं आशोक आप सभी का उसा मैथ पर बहुत ही मोश्ट विलकम करता हूँ आज की इस वीडियो में हम लोग ये जानने वाले हैं कि सौ से लेकर कि 999 तक की संख्याओं का वर्ग कैसे ग्याद करेंगे पिछली वीडियो में हम लोगों ने ये जाना था कि अगर संख्याओं दो अंकों की हैं तो हम उनका वर्ग कैसे ग्याद करेंगे जैसे दो अंकों की संख्याओं माल लेते 75 लिखा है और 75 का आपको स्क्वाइर निकान लेक बर में रिकॉल करा देता हूं तो क्या तरीका था साथ का स्क्वाइर 49 होता है पांच का स्क्वाइर कितना होता है पच्चीस होता ना बीच में क्या लिखना साथ पांच और दो को आपस में गुड़ा कर दी ना पांच सते 35 दुन्ना कितना हो जायागा 70 इकाई के स्थान पे एक ही अंक रहता 5 दहाई वाले स्थान पे इन दोनों अंकों को जोड़ के लिखना है बाकी जितना बचेगा उन सब को जोड़ लेंगे 49 और 7 मिलके कितना हो जायागा 56 तो 75 के स्थान कितना हो जायागा 56 तो इस तरीके से दो अंकों की संख्याओं का वर्ग हम बहुत ही आसानी से ग्याद कर सकते ठीक है आज किस फ्यूडियो में हम लोग ये जानते हैं कि अगर कहीं पे संख्याओं तीन अंकों की हैं तो हम उन संख्याओं का वर्ग कैसे ग्याद करेंगे ठीक है जैसे सबसे पहला नंबर हम ले लेते हैं आपको पता करना है कि 106 का स्क्वेर ग्याद करना है ठीक है जब भी इस तरह की संख्याओं आएंगी तो हमारे पास जो सिस्टम है या तरीका है हमें ये देखना है कि ये संख्या ऐसी कौन सी संख्या है जिसका परफेक्ट स्क्वेर हम आसानी से बना सकते हैं तो आप कह सकते हैं कि 106 के पास ऐसी कौन सी संख्या है जिसका हम आसानी से वर्ग बना सकते हैं वो संख्या कौन सी है 100 अब ये संख्या देखे 100 से कितना 6 कम है लेकिन math का roll है अगर आपने 6 कम किया है तो 6 हमको क्या करना पड़ेगा जोड़ना भी पड़ेगा और यहाँ पर क्या लिखेंगे जो भी हम जोड़ और घटा रहें उसका square तो 6 का square कितना हो गया 36 ठीक है अब देखे इधर आपको क्या लिखना है अगर हम इधर की बात करेंगे तो एक बार 106 में 6 plus करके लिखेंगे तो 112 दूसरी बार क्या लिखेंगे 106 में खटा की लिखेंगे तो क्या हो जाएगा 100 ठीक है इसके बाद अगले इस टिप में क्या करेंगे हमेशा इन संख्याओं को 100 से भाग कर देंगे क्योंकि हमने बेस क्या माना है 100 ठीक आप 100 से भाग कर देंगे तो ये दोनों 0 कैंसिल हो जाएंगे अब 112 गुड़े 1 तो कितना हो जायागा 112 आगे आपके पास 36 लिखा समझेंगे ध्यान से जैसे क्या लिखा हुआ 109 का स्क्वाइर निकालना है तो किसके आज पास है एक ऐसी संख्या पता करते हैं जिसका पूरा पूरा स्क्वाइर आसानी से पता हो जाया संख्या है 100 हम मान लेते हैं कि 100 के आज पास है तो सबसे पहले क्या करें इसमें 9 घट लेकिन आपने घटाया है तो 9 क्या करना पड़ेगा जोड़ना भी पड़ेगा तो जो भी संख्या घटाते और जोड़ते हैं उसी संख्या का स्क्वाइर हम एक तरफ लिख लेंगे तो 9 का स्क्वाइर कितना हो गया एक्यासी ठीक उसके बाद फिर हमें क्या करना है 109 में 9 जोड़ के लिखेंगे तो क्या हो जाएगा 118 दूसरा क्या होगा 109 में 9 घटा के लिखेंगे 100 ठीक है अब यहाँ पे दो जीरो आ गए इन दोनों जीरों को हटाने के लिए जो मैठेड है उसमें 100 से भाग करते हैं हमे है आप यह सोच रहे होंगे अभी तो यह संख्या 100 के ही आसपास है आईए हम लोग एक बड़े नंबर का स्क्वाइर करते हैं बड़ा नंबर इंदसें जैसे मान लीजे आपको स्क्वाइर करना है 116 का स्क्वाइर निकालना है क्या करना है 116 का स्क्वाइर निकालना है तो 16 हमें क्या करना पड़ेगा जोडना भी पड़ेगा अब क्या करेंगे जो भी हमने जोड़ा और घटाया उसका स्क्वाइर तो 16 का स्क्वाइर कितना हो जाएगा 256 एक बात ठीक है और आपको ध्यान में रखना है जब भी यहां पर आएगा तो हमेशा दो संख्याएं ही गया 116 में 16 घटाएंगे तो 100 आ गया हमें क्या करना है 100 से भाग कर देंगे 0 से 0 कट गया तो 132 गुड़े एक तो कितना हो गया 132 गुड़े एक आ गया और यह क्या हो गया 256 एक बात का ध्यान रखना है हमेशा जो मैथड यहां पर लास्ट में दो अंक होने ची अगर तीसर प्रांक आता है तो यह इसके साथ हांसिल में चला जाएगा तो आपका एंसर क्या हो जाएगा 134 चपन यह किसका स्क्वेर है 116 गा ठीक है और हम लोग एक दो करते हैं अब जैसे देखें आपको निकालना हूँ 318 का स्क्वेर किसका स्क्वेर निकालना है 318 का स्क्वेर निकालना ठीक है तो आपको क्या तरीका बताया जा रहा है एक ऐसा नंबर देखेंगे जिसका पूरा पूरा स्क्वेर होता है तो वो नजदी की नंबर कौन सा हो गया 300 ठीक बात है न यह 300 नंबर हो गया है अब जो भी नमबर हम जोडते हैं गटाते हैं उसे नमबर का स्क्व लिख लेंगए 18 का स्क्व वाग करते हैं दोनों 0 cancel हो जाएंगे ठीक है अब सबसे पहला काम 3 से गुड़ा कर लें तो कितना हो जाएगा 76 तरीक 18 हो गया 3 तरीक का 9 एक 10 हो गया 3 तरीक का 9 एक 10 ठीक इधर के आगे हमारे पास 324 लेकिन हमने बताया कि हमेशा यहां से जो भी इस तरफ वाली संख्याए होंगी उनसे सिर्फ लास्ट के दो अंक ही लिये जाते हैं तो 24 लिया जाएगा 3 हासिल में जाएगा तो 18 कितना हो जाएगा 11 तो 1011 और यह 24 ठीक है तो इसका मतलब 318 का स्क्वाइर कितना हो जाएगा यह तो आप समझ पा रहे होंगे कि इन क्वेस्टन को हम कैसे करते हैं ठीक बहुत ही आसान तरीका है एक दो नंबर और लेते हैं ठीक है जैसे मान लीजे आपको निकालना है कोई बड़ी संख्या मान लेते 495 ठीक है 495 का स्क्वाइर निकालना है अब अगर आप ध्यान से लिखेंगे तो 495 का नजदीक की 400 नहीं होगा 495 का नजदीक का नंबर क्या होगा 500 ठीक बात है तो हम 500 को बेस बनाएंगे तो 500 को बेस बनाने के लिए कितना कम है 5 कम है लेकिन हमें बैलेंसिंग करने के लिए 5 जोडना भी पड़ेगा तो सबसे पहला स्टेप क्या जो भी नंबर हम जोड़ते या घटाते हैं उसका स्क्वाइर लिखेंगे 25 ठीक है उसके बाद 495 में 5 जोड़ेंगे तो क्या होगा 500 और 495 में 5 घटाएंगे तो 490 अगले स्टेप में हमेशा 100 से भाग करेंगे तो 2-0 से 2-0 कैंसिल आउट हो जाएंगे अब 490 को पांच से गुड़ा कर लेंगे पांच जीरो जीरो पन्नवा पैंतालिस के पांच हासिलाया चार पांचो को बीस और चार चौबिस इधर के आगया पचीज अब देखें यहां पर दो ही यंक हैं तो हमारा स्क्वाइर कितना हो जाएगा 24-50-25 इसका मतलब 495 का स्क्वाइर क्या हो गया 24-50-25 बहुत ही आसान तरीका है अगर आप इस तरीकी को सीख लेते हैं तो कैलकुलेशन में अगर कहीं पर भी बहुत सारे क्वेशन मिलेंगे आपको वर्ग और वर्गमूल के चैप्टर में तो आप वहां पर इसको अपलाई करके क्वेशन को बहुत आसान बना सकते हैं ठीक है अब जैसे देखिए आपके मन में एक डाउट आ रहा होगा आपने तो अपनी सुविधा नुसार सारे नंबर चूच कर लिए ठीक है अगर कहीं पर नंबर आ गया है 256 अगर कहीं पर नंबर आ गया है 256 तब कैसे निकालेंगे क्यूंकि 256 का स्क्वेर निकालेंगे अगर हम नजदीक का नंबर 200 भी लेंगे तो 56 प्लस माइनस रहेगा अगर हम 300 लेंगे तो 44 प्लस माइनस रहेगा तो यह तो बड़ी संक्या है तो आप जो भी नजदी की संक्या हैं उन संक्या में इसे 150, 250, 350 जा 450 जा 550 इस तरह की कोई संक्या भी नजदी की संक्या में ले सकते हैं ठीक है तब हम क्या करेंगे बहुत ध्यान से समझेंगे थोड़ी से नई बात मिलेगी इसमें जो भी नंबर हम जोड़ते घटाते हैं सबसे पहला काम उसका स्कोर है 36 ठीक है उसके बाद क्या करना 250 में हम 256 में 6 घटा देंगे तो 250 आ जाएगा और 256 में 6 जोड़ देंगे तो 262 आ गया अगले स्टिप में क्या करेंगे 100 से भाग करेंगे ठीक है आप 100 से भाग करोगे तो 0 और 0 हो जाएगा अब जब यहाँ पे भाग करोगे तो यह क्या हो जाएगा 262 गुड़े क्या हो जाएगा 2.5 है ना यह नमबर तो यहाँ पे 2 ही संख्या है तो यह नमबर लास्ट में जुड़ेगा अब लेकिन देखे इसको आसान करने के लिए आप क्या कर सकते हैं 262 गुड़े आप इस नमबर में 2 से गुड़ा कर दीजे 2 से गुड़ा कर दीजे और 2 से क्या कर लेंगे भाग ऐसा करने से आपको कैल्कुलेशन में थोड़ी सी सुखदा होगी बाती आप चाहो तो 2.5 का डायरेक्ट मल्टिप्लाई भी कर सकते हैं ठीक है कोई दिक्कत नहीं अब दीखें 2 से इसको काटलो कितना होगा 2.91 दो 2.3 छे 2.91 कितना आगया 131 और गुड़े कितना होगया 2.5 गुड़े दो कितना आगया ठीक है तो 5.95 हो जाया गई पांच तिया 15 के 5 हासिला या एक 5.95 पांच एक छे 655 और इधर 36 तो फाइनल कितना होगया 655 और 36 तो अब आप किसी भी नंबर का बहुत ही आसानी से स्क्वेर निकाल सकते हैं ठीक है अगर आप पो ये सारे कॉंसेप्ट समझ में आ गया है जो ही मैंने बताया है तो कमेंट बॉक्स में कुछ के आंसर आप बताये ठीक है जैसे 444 का स्क्वेर आपको बताना है 783 का स्क्वेर आप बताये क्या होगा ठीक है और 987 987 का स्क्वेर क्या होगा ठीक है तब तक पढ़ते रहिए सेखते रहिए और पैट के एक्जाम के लिए सारा कंटेंट रिवीजिन करते रहिए